नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में एक मोस्ट इम्पोर्टेंट लेटर का अध्ययन करेंगे जो UP board class twelfth re exam में पूछा गया था। राइट अ लेटर, एक पत्र लिखें टू the principal यानी प्रधानाचार्य को, ऑफ your college यानी कि अपने विद्यालय के, अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखिए। रिक्वेस्टिंग हिम, उनसे प्रार्थना करते हुए, to arrange a football match यानी कि एक football match अरेंज करने के लिए। तो बिल्कुल मैं आपको डिटेल में इसे समझाने का प्रयास करूंगा किस प्रकार से आप बना सकते हैं। तो चलिए, आपके लिए सबसे पहले जो स्टार्टिंग करना है वह आप करेंगे टू यानी कि सेवा में, the principal यानी कि प्रधानाचार्य जी, अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे जैसे यहाँ लिखा है जे आई सी खेरागढ़, और अपनी डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे जैसे हमने डिस्ट्रिक्ट लिखी है आगरा। डेट आप इसी प्रकार से लिखें, यहाँ इलेवेंथ लिख लेना, टी एच और लगा देना, इलेवेंथ नवंबर, उसके बाद कॉमा ट्वेंटी ट्वेंटी टू यानी कि ग्यारह नवंबर दो हज़ार बाईस। उसके बाद सब्जेक्ट आपको ब्लैक पेन से डालना है, इस चीज़ को आप अंडरलाइन भी करके रखें, इस चीज़ को और माइंड कर लें आप। तो किस प्रकार से आपको लिखना है सब्जेक्ट यानी कि विषय। विषय क्या है दोस्तों आपका, request for a football match यानी कि football match के लिए प्रार्थना। तो इतना फॉर्मेट आप अच्छे से बना देते हैं तो आपको कम से कम दो से तीन अंक मिल जाएंगे। उसके बाद आप लिखेंगे डियर सर, और जो आपके प्रधानाचार्य हैं मैम भी हो सकती हैं, तो डियर सर या ऑब्लिक लगाकर मैम। तो जिस प्रकार से आप एप्लीकेशन लिखते हैं उसी प्रकार से स्टार्टिंग करेंगे। मोस्ट रेस्पेक्टफुली यानी कि अति सम्मान के साथ, आई बैक टू से मैं निवेदन करता हूँ, that we कि हम, अब हम कौन हैं तो आप कॉमा इन्वर्ट कॉमाज में लिखेंगे the students of your college यानी कि आपके विद्यालय के छात्र। हम कौन हैं, आपके विद्यालय के छात्र। चैलेंज यानी कि चुनौती दी है the wisdom public college यानी कि विजडम पब्लिक कॉलेज के छात्रों को, टू मीट यानी कि मिलने के लिए, टू मीट यानी कि मिलने के लिए, अस हम लोगों से, इन अ football match यानी कि football match में, इन our college playground यानी कि हमारे कॉलेज का जो खेल का मैदान है, हमने the wisdom public college के छात्रों को football match में वहाँ मिलने के लिए चुनौती दी है। They have duly, दे माने वे, have duly विविधता एक्सेप्टेड उन्होंने स्वीकार कर लिया है our challenge यानी हमारी चुनौती को, और विविध तरीके से उन लोगों ने हमारी चुनौती को स्वीकार कर लिया है। आप चाहें तो पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आगे इसके बाद कैसे लिखेंगे वह आप देखेंगे। तो चलिए अगली स्लाइड में मैं लेके चलता हूँ। तो टच का बोर्ड ना समझें दोस्तों, पर ले लेंगे। तो देखिए अगली लाइन आप लिखेंगे the teacher of discipline of our college यानी कि हमारे कॉलेज के डिसिप्लिन अध्यापक हैज काइंडली यानी कि काइंडली दयालता पूर्वक यहाँ जो सी लिखा है ये आप एस कर लें, यानी कि कंसेंटेड यानी कि सहमति दे दीजिए, यानी कि हमारे विद्यालय के अनुशासित अध्यापक को स्वीकृति या सहमति प्रदान कर दीजिए टू एक्ट कार्य करने के लिए एज द रेफरी यानी रेफरी के रूप में। यानी कि हम लोग निवेदन करते हैं कि हमारे विद्यालय के अनुशासित अध्यापक को रेफरी के रूप में कार्य करने के लिए दयालतापूर्वक सहमति दे दीजिए। उसके बाद आप अगली लाइन को लिखें, बहुत अच्छे से लिखें। वी यानी कि हम लोग कॉमा there for request, इसीलिए आपसे प्रार्थना करते हैं, यानी हम लोग आपसे प्रार्थना करते हैं दैट कि you would be kind enough to permit us to play this match game, यानी कि, कि आप लोग यानी कि अध्यापक principal ji would be kind enough to permit, आप हमें परमिशन दे देंगे अस टू प्ले यानी खेलने के लिए दिस मैच गेम यानी कि इस मैच को इन द कॉलेज प्लेग्राउंड यानी कि खेल जो कॉलेज का खेल का मैदान है ऑन फिफ्टींथ नवंबर 2022 यानी कि 15 नवंबर 2022 को आफ्टर द सेकंड पीरियड, और कब देंगे द्वितीय पीरियड के बाद, फॉर विच जिसके लिए या for which act of your kindness यानी कि आपके दयालतापूर्वक कार्य के लिए। अगली लाइन आपको लिखनी है we all will be ever grateful to you यानी कि हम लोग हमेशा आपके क्या रहेंगे, कृतज्ञ रहेंगे। We will be ever grateful to you यानी हम सभी लोग आपके ग्रेटफुल यानी कृतज्ञ रहेंगे। उसके बाद आप इस लाइन को लिखेंगे your most obedient students of J I C college यानी कि जिस कॉलेज का आप नाम लिखें उसी का लिखेंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। Thanks for watching.